हेलो एवरीवन, आज के इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे एक्सरसाइज 20.3 kc sinha class 11 और हम लोग क्वेश्चन नंबर 18 से स्टार्ट करेंगे। और क्वेश्चन नंबर 18 स्टार्ट करने से पहले हम लोग उस थ्योरी को देख लेते हैं जिस थ्योरी का अब ये यूज होने वाला है। ठीक है, तो पहला हम लोग देखेंगे सेंट्रॉइड और इसके बाद देखेंगे इन सेंटर। तो सेंट्रॉइड क्या होता है, इसका कोऑर्डिनेट हम लोग कैसे फाइंड आउट करते हैं, इस पर बात करते हैं। चलिए, तो अब हम लोग बात करते हैं सेंट्रॉइड पे कि सेंट्रॉइड होता क्या है। सेंट्रॉइड, देखो सेंट्रॉइड को समझने के लिए आपको मीडियन समझना पड़ेगा। ठीक है, देखो अगर मैंने बोला ये एक ट्रायंगल है, ये हमने एक ट्रायंगल ले लिया, ये हमारा एक ट्रायंगल है ए बी एंड सी। ठीक है, तो ट्रायंगल का जो मीडियन होता है, ये तीनों मीडियन जहाँ पे मिलेगा उसी को हम लोग सेंट्रॉइड बोलते हैं। तो मीडियन क्या होता है, तो ट्रायंगल के किसी एक वर्टेक्स से उसके अपोजिट साइड्स को दो इक्वल पार्ट में डिवाइड करने वाले लाइन सेगमेंट को मीडियन बोलते हैं। तो ये मिड पॉइंट हमने लिया और इसको हमने इस तरह से ज्वाइन किया। तो चूंकि ये जो लाइन है, ये लाइन जो AD है, वो AD line BC को दो इक्वल पार्ट में डिवाइड कर रहा है और वर्टेक्स A से भी पास कर रहा है, तो इस AD को हम लोग मीडियन बोलेंगे। तो इस तरह से तीन मीडियन हो सकता है, वर्टेक्स B से इसके अपोजिट साइड AC पे, तो AC पे कोई एक मिड पॉइंट ले लेते हैं, है ना, मान लें ये मिड पॉइंट है, तो इसको हम लोग ज्वाइन कर दिए तो ये भी एक मीडियन हो गया, तो इसको नाम देते हैं E। एक मीडियन और होगा कि जो C से हम लोग AB पे डालेंगे, तो ये मान लो मिडिल पॉइंट है, है ना, तो यहाँ से एक मीडियन ड्रॉ करेंगे। तो ये तीनों मीडियन जहाँ पे मिला, ये जो पॉइंट जहाँ पे मिल रहा है, इसी को हम लोग सेंट्रॉइड बोलते हैं। सेंट्रॉइड के कोऑर्डिनेट को जनरली हम लोग, सेंट्रॉइड वाले पॉइंट को हम लोग जनरली जी से डिनोट करते हैं, सेंट्रॉइड को हम लोग जनरली जी से डिनोट करते हैं। ठीक है, अच्छा, अब खास बात क्या है कि आप लोगों ने 9th class में पढ़ा हुआ है क्या कि जो मीडियन होता है, और मीडियन जो होता है वो 2:1 के रेशियो से डिवाइड होता है, किससे, सेंट्रॉइड से। यानी आप ये कह सकते हो कि सेंट्रॉइड जो है वो मीडियन को 2:1 के रेशियो में डिवाइड करता है। 2:1 के रेशियो का बोलने का मतलब, इसका बोलने का मतलब दो पार्ट ऊपर रहेगा और एक पार्ट नीचे रहेगा। ठीक है, तो ये 2:1 के रेशियो में डिवाइड करता है कौन, सेंट्रॉइड, किसको, मीडियन को। ठीक है, जैसे ये एक मीडियन है, BE भी एक मीडियन है, तो ये जो पॉइंट है जी, ये इस लाइन सेगमेंट को 2:1 के रेशियो में डिवाइड करेगा। इस साइड 2 होगा, इस साइड 1 होगा। वर्टेक्स के साथ वाला जो साइड होता है वो दो पार्ट होता है और अपोजिट साइड वाला एक पार्ट होता है। तो ये जो हमारा सेंट्रॉइड है, इसको हम लोग ट्राइसेक्शन पॉइंट ऑफ मीडियन भी बोलते हैं। इस सेंट्रॉइड को, यही आपका सेंट्रॉइड है, यही क्या है, सेंट्रॉइड है, है ना, या फिर आप इसी को क्या बोलोगे, ट्राइसेक्शन पॉइंट Trisection point of median, इसी को बोलते हैं ट्राइसेक्शन पॉइंट ऑफ मेडियन, और नियरर टू अपोजिट साइड। ये पॉइंट किसके अपोजिट साइड के इक्वल होता है। ये जो पॉइंट है वर्टेक्स से दूर होता है, इसके अपोजिट साइड के करीब होता है। तो median nearer to opposite side, ठीक है, इसी को बोलते हैं हम लोग। तो मेडियन सॉरी सेंट्रॉइड को ही trisection point of median nearer to opposite side, nearer to opposite side, opposite side, ठीक है। तो इसी को क्या बोलते हैं, सेंट्रॉइड बोलते हैं। आप लोग बेसिकली ये समझो कि तीनों मेडियन जहां पे मिलेगा उस पॉइंट को सेंट्रॉइड बोलेंगे। तो इसका डेफिनेशन में क्या लिखेंगे, it is intersection point of किसका, intersection point of medians of a triangle, intersection point of medians of a triangle, median of a triangle, ठीक है। मेडियन के सॉरी ट्रायंगल के मेडियंस के इंटरसेक्शन पॉइंट को सेंट्रॉइड बोलते हैं, ठीक है। अच्छा, तो अब इस सेंट्रॉइड का कोऑर्डिनेट कैसे फाइंड आउट करेंगे, ठीक है, अब इस पे बात करते हैं। तो अब देखो यहाँ पे लिख लेते हैं कि find the coordinate of centroid when vertices of triangle are, triangle का तीनों वर्टेक्स दिया हुआ है, हमने मान लिया ए पॉइंट है x1, y1, B point है x2, y2 और एंड सी पॉइंट है x3, y3, x3, y3। तो हमें सेंट्रॉइड का कोऑर्डिनेट बताना है, क्या करेंगे तो वो देखना। यहाँ पे तीनों वर्टेक्स लिख लेते हैं। ए पॉइंट का वर्टेक्स x1, y1 है और बी पॉइंट का वर्टेक्स x2, y2 है और सी पॉइंट का कोऑर्डिनेट x3, y3 है, ठीक है। अच्छा, अब क्या करना होगा, अब हमें निकालना है सेंट्रॉइड जी। तो आप जो सेंट्रॉइड जी देख रहे हो वो क्या है, एक पॉइंट है, ठीक है ना। किसको डिवाइड कर रहा है, इस मेडियन को भी डिवाइड कर रहा है, इस मेडियन को भी डिवाइड कर रहा है, इस मेडियन को भी डिवाइड कर रहा है, सही है। कोई एक मेडियन आप पकड़ लो, चलो हमने AD ले लिया, ठीक है। तो AD एक लाइन सेगमेंट हो गया, तो हम लोग ये कह सकते हैं कि AD एक लाइन सेगमेंट है जिसको पॉइंट G जो है वो डिवाइड कर रहा है 2:1 के रेशियो में, तो कहने का मतलब G point का कोऑर्डिनेट Section Formula का यूज करके निकाला जा सकता है, Internal division है ना, उसका यूज करके हम लोग G निकाल सकते हैं। लेकिन प्रॉब्लम ये है कि A point का कोऑर्डिनेट और D point का कोऑर्डिनेट तो पता होना चाहिए। यहाँ पे A का तो कोऑर्डिनेट ठीक है, लेकिन D का कोऑर्डिनेट तो पता ही नहीं है। तो D का पहले कोऑर्डिनेट निकालेंगे, उसके बाद हम लोग बोलेंगे कि AD एक लाइन सेगमेंट है, पॉइंट G जो है इस AD line segment को डिवाइड कर रहा है internally in the ratio of 2:1, उसके बाद सेंट्रॉइड आ जाएगा। तो चलिए हम लोग पहले D का कोऑर्डिनेट निकालेंगे। तो बोलो D point कितना आएगा। तो D point क्या है, तो D is the middle point है। कैसे? क्योंकि AD एक मीडियन है, तो ये जो पॉइंट है ये BC line segment को दो इक्वल पार्ट में डिवाइड कर रहा है, इसलिए D क्या है, मिडिल पॉइंट हो गया। तो मिडिल पॉइंट कैसे निकालते हैं, तो इन दोनों के एक्स कोऑर्डिनेट को जोड़कर दो से डिवाइड करेंगे। तो देखो D का कोऑर्डिनेट क्या आएगा, x2 plus x3, x2 plus x3 divided by 2 comma y coordinate को जोड़कर डिवाइड करेंगे तो y2 plus y3 divided by 2, ठीक है। तो ये हमने x coordinate y coordinate D का निकाल लिया। अब हम लोग सेंट्रॉइड निकालेंगे। तो सेंट्रॉइड को बोलेंगे कि point G divides the line segment AB, sorry AB नहीं AD, the line segment AD, the line segment AD internally in the ratio of किस रेशियो में, 2:1 के रेशियो में, 2:1, ठीक है। तो अब बताओ G का कोऑर्डिनेट कैसे निकालेंगे, तो हम लोग क्या यूज करेंगे, Internal division formula. क्या होता है, mx2 plus nx1 upon m plus n, my2 plus ny1 upon m plus n। तो यहाँ पे हमने इसको m मान लिया, इसको n मान लिया। तो ये अगर m है तो इसका साथ वाला x1 y1 और ये हमारा x2 y2, ये पूरा x2 हो गया, ये पूरा y2 हो गया। तो कैसे लिखेंगे हम लोग, तो लिखेंगे mx2 यानी कि 2 इंटू ये चीज़ें, ठीक है। तो बोलो 2 into x2 plus x3 divided by 2, ये हुआ mx2, फिर प्लस nx1 यानी कि 1 इंटू x1, तो 1 इंटू x1 को सिर्फ x1 लिख देंगे, अपॉन m plus n यानी 2 प्लस 1, तो 2 प्लस 1, सही ना। तो ये तो x coordinate हुआ। अब y coordinate लिखना पड़ेगा। तो y coordinate क्या होगा, my2 यानी कि 2 into y2 plus y3 divided by 2 और प्लस ny1 यानी 1 इंटू y1 मतलब सिर्फ y1 upon में m plus n यानी कि 2 प्लस 1, ये हो गया। अब यहाँ देखो ये 2 से 2 कैंसिल होगा, ये 2 से 2 कैंसिल होगा, तो ऊपर देखो क्या बच रहा है, ऊपर बच रहा है x2 plus x3 plus x1। तो इसको हम लोग सजा के खूबसूरत बना के लिखें तो क्या लिखेंगे, इसको हम लिखेंगे x1 plus x2 plus x3 और डिवाइडेड बाय 2 प्लस 1 3। तो ये इसका x coordinate आ गया। Y coordinate को सिमिलरली सजा के लिखेंगे y1 y2 और y3 divided by 3। तो ये आया सेंट्रॉइड का कोऑर्डिनेट, ठीक है ना। तो सेंट्रॉइड निकालने का ये फार्मूला हो गया, ठीक है ना। ये जी क्या है, सेंट्रॉइड है, ठीक है। तो सेंट्रॉइड निकालने का फार्मूला क्या निकल के आया कि अगर आपको ट्रायंगल का तीनों वर्टेक्स दिया है, ठीक है, तो सेंट्रॉइड का जो एक्स कोऑर्डिनेट होगा वो इन तीनों के एक्स कोऑर्डिनेट का एडिशन बाय 3 होगा। देखो एक्स कोऑर्डिनेट कैसे आया है, तीनों वर्टेक्स का एक्स कोऑर्डिनेट को ऐड कर देना है और 3 से डिवाइड कर देना है। वाई कोऑर्डिनेट कैसे आएगा, ट्रायंगल के तीनों वर्टेक्स के वाई कोऑर्डिनेट को ऐड करके 3 से डिवाइड कर देंगे, ठीक है। तो ये ट्रायंगल का सेंट्रॉइड निकालने का फार्मूला हो गया, ठीक है। इसका मतलब ये हुआ कि अगर ट्रायंगल का वर्टेक्स दिया हुआ है तो सेंट्रॉइड हम लोग बहुत आसानी से निकाल सकते हैं। तो उम्मीद आपको ये समझ में आया होगा। चलिए तो अब हम लोग अगले टॉपिक पे बात करेंगे इन सेंटर पे। तो आप लोग इसका स्क्रीनशॉट ले लो। तो अब हम लोग बात करेंगे इन सेंटर पे, है ना। ये था सेंट्रॉइड, अब अगला है इन सेंटर। तो अभी हमें सिर्फ यही दो सेंटर पढ़ना है, इन सेंटर और सेंट्रॉइड। सेंट्रॉइड तो आप लोग क्लास 10th में भी पढ़े होंगे, है ना, और इन सेंटर भी आप लोग क्लास 10th में पढ़े हो। लेकिन यहाँ पे हम लोग ऑर्थो सेंटर भी देखेंगे, सरकम सेंटर भी देखेंगे, लेकिन अभी जो है सिर्फ दो ही देखेंगे, कौन सा, सेंट्रॉइड और इन सेंटर। तो हमने सेंट्रॉइड तो पढ़ लिया, अब हम लोग इन सेंटर पढ़ेंगे। चलिए तो अब हम लोग अगले टॉपिक पे आते हैं, इन सेंटर पे। अगला टॉपिक है इन सेंटर। इन सेंटर, अब देखो इन सेंटर क्या होता है। तो इन सेंटर जो होता है वो इंटरसेक्शन पॉइंट होता है, किसका, internal angle bisector of a triangle. यानी कि ट्रायंगल होता है, है ना, इस तरह से ये ट्रायंगल है मान लो, इसमें तीन एंगल है, इन तीनों एंगल को बाइसेक्ट करते हुए लाइन सेगमेंट ड्रॉ करेंगे तो उसको इंटरनल बाइसेक्टर बोलेंगे। जैसे देखो एंगल ए है तो इस एंगल को बाइसेक्ट करते हुए इस एंगल को दो इक्वल पार्ट में डिवाइड करते हुए लाइन खींचेंगे। साइड को दो इक्वल पार्ट में नहीं डिवाइड करना है, ट्रायंगल का ये जो एंगल है इंटरनल एंगल, इसको दो इक्वल पार्ट में डिवाइड करना है। तो इस एंगल ए को हमने दो इक्वल पार्ट में डिवाइड करते हुए एक लाइन खींच दिया, ठीक है। तो इस लाइन को क्या बोलेंगे, इंटरनल बाइसेक्टर बोलेंगे, ठीक है। तो इस तरह से तीन इंटरनल बाइसेक्टर हो सकता है। एंगल बी को डिवाइड करते हुए एक लाइन खींचा जा सकता है, ठीक है, इस तरह से। तो ये हमारा एंगल बी को डिवाइड करता हुआ और एक एंगल सी को डिवाइड करता हुआ। तो ये तीनों जहाँ पे मिलेगा, ये तीनों जहाँ पे मिलता है उसी को क्या बोलते हैं, उसी को हम लोग बोलते हैं, ये थोड़ा सीधा लाइन है आप लोग देख लेना, ठीक है। तो इसी को हम लोग क्या बोलेंगे, ये जो इंटरसेक्शन पॉइंट आया इसी को हम लोग इन सेंटर बोलते हैं, ठीक है। तो मैं इसको आई से डिनोट कर रहा हूँ, ठीक है। अच्छा, तो इसका नाम देते हैं ई और इसका नाम देते हैं एफ, ठीक है। अच्छा, ये हमारा इन सेंटर है। अब हमें इसका डेफिनेशन हम लोग लिख सकते हैं क्या, कि it is intersection point of intersection point of internal angle bisector, internal bisector of angle of a triangle, of a triangle. Triangle के एंगल के जो इंटरनल बाइसेक्टर होगा उसके इंटरसेक्शन पॉइंट को ही हम लोग इन सेंटर बोलते हैं। अब प्रॉब्लम ये है कि इन सेंटर निकालेंगे कैसे। दिया हुआ क्या रहेगा, दिया हुआ रहेगा आपको तीनों वर्टेक्स दिया हुआ है। ये वर्टेक्स है x1 y1, ये वर्टेक्स है x2 y2 और ये वर्टेक्स है x3 y3, ठीक है। अब हमें निकालना है सेंट्रॉइड का, सॉरी इन सेंटर का कोऑर्डिनेट निकालना है, यानी आई पॉइंट निकालना है। तो आप लोग सोच रहे होंगे काश ऐसा होता कि ये जो आई पॉइंट है, ये आई पॉइंट ये एडी लाइन सेगमेंट को किस रेशियो में डिवाइड कर रहा है, ये रेशियो पता होता और डी कोऑर्डिनेट पता होता, तब हम लोग इन सेंटर आसानी से निकाल पाते। तो पहला टारगेट क्या रखते हैं कि डी का वैल्यू निकालते हैं, है ना, डी का कोऑर्डिनेट पहले निकालते हैं। तो इससे पहले वाले में क्या था कि सेंट्रॉइड में ये जो डी पॉइंट था ये मिड पॉइंट था बी और सी का। क्यों? क्योंकि ये जो एडी लाइन सेगमेंट था, AD line segment D point जो था बीसी को दो इक्वल पार्ट में डिवाइड कर रहा था, लेकिन यहाँ तो ऐसा नहीं है, यहाँ तो ये एंगल को दो इक्वल पार्ट में डिवाइड कर रहा है। तो ये डी पॉइंट मिड पॉइंट है या नहीं है ये हमें नहीं पता है। तो क्या करेंगे, तो डी पॉइंट का कोऑर्डिनेट निकालने के लिए हमें BD और DC का रेशियो चाहिए होगा। इसका अगर रेशियो पता रहे तो Section Formula का यूज करके डी का कोऑर्डिनेट निकाला जा सकता है। अब यहाँ पे रेशियो कैसे पता चलेगा, BD is to DC का रेशियो कैसे पता चलेगा, तो यहाँ पे इंटरनल बाइसेक्टर थ्योरम यूज करेंगे, ठीक है। तो इंटरनल बाइसेक्टर थ्योरम मैंने स्टार्टिंग में बताया हुआ है, अगर आपने वो वीडियो नहीं देखा तो वीडियो जरूर जाके देख लें। जब मैंने ये स्टार्ट किया था एक्सरसाइज 20.3 तो वहाँ पे मैंने आपको बताया हुआ है कि इंटरनल बाइसेक्टर क्या होता है, ठीक है ना। इंटरनल बाइसेक्टर थ्योरम देखो, इंटरनल बाइसेक्टर थ्योरम आप लोग क्लास 10th में पढ़े होगे या 9th में पढ़े होगे, ठीक है। ये पढ़े थे हम लोग कि देखो एडी अगर ये लाइंस सॉरी एडी अगर ये इंटरनल बाइसेक्टर एंगल ए है अगर AD जो है इस एंगल A का बाइसेक्टर है तो ये जो AD जो है अपोजिट साइड को जो दो इक्वल पार्ट में डिवाइड किया है, इसका जो रेशियो होगा वो इस साइड के रेशियो के बराबर होगा। यही इंटरनल बाइसेक्टर थ्योरम है, ठीक है। तो यहाँ पे लिखेंगे by internal bisector theorem, by internal bisector theorem, bisector internal angle bisector theorem है ना, इंटरनल एंगल बाइसेक्टर थ्योरम से क्या बोल सकते हैं हम लोग कि BD upon DC का जो रेशियो होगा, BD upon DC का जो रेशियो होगा वो AB और AC के रेशियो के बराबर होगा, AB और AC के रेशियो के बराबर होगा। तो आप बोलोगे सर हमें तो इसका साइड का लेंथ पता ही नहीं है। तो जब आपके पास ट्रायंगल आएगा तो तीनों वर्टेक्स दिया रहेगा, और अगर तीनों वर्टेक्स दिया है तो डिस्टेंस फार्मूला का यूज करके तीनों साइड का लेंथ निकाल लेंगे, ठीक है। जैसे ही लेंथ निकालेंगे तो AB का लेंथ ऊपर रखेंगे, AC का लेंथ नीचे रखेंगे। तो यहाँ पर मैं लेंथ मान लेता हूँ। कैसे लेंथ को माना जाता है, अगर ये वर्टेक्स A है तो इसके सामने वाले साइड के लेंथ को स्मॉल a बोलते हैं, ठीक है ना। इसके सामने वाले साइड का जो लेंथ होगा उसको स्मॉल a बोलेंगे, और C vertex के सामने वाले साइड के लेंथ को स्मॉल c बोलते हैं, तो ये हमारा स्मॉल c length हो गया। अच्छा, और B vertex के सामने वाले साइड के लेंथ को स्मॉल b बोलेंगे, स्मॉल b, ठीक है। इस तरह से हम लोग बोलते हैं, ये आप लोग पहले भी जानते होंगे। ये हमने ट्रायंगल के तीनों साइड्स को हमने मान लिया है। अब यहाँ देखो, अब AB का लेंथ पता आ गया कि AB का लेंथ कितना है, C है, तो यहाँ लिख देंगे C। और AC की लंबाई, AC की लंबाई B के बराबर, तो यहाँ B लिख देंगे। तो इसका मतलब ये हुआ कि BD is to DC आ गया कितना, C is to B। तो कहने का मतलब ये हुआ कि ये BD और DC है ना किस रेशियो में डिवाइड कर रहा है वो आ गया। देखो BD is to DC है, इसका मतलब ये नहीं कि BD की लंबाई C है और DC की लंबाई B है, नहीं, ये लेंथ नहीं है, ये क्या है, रेशियो है। तो BD जो है ये कितना पार्ट हो गया, ये हो गया आपका C part और ये हो जाएगा B part, ठीक है ना। तो C is to B के रेशियो में डिवाइड हुआ। अब ये जो C है वो क्या है, C part है, इसका मतलब ये नहीं कि BD की लंबाई C है, नहीं, और इसका मतलब DC की लंबाई B है, ऐसा नहीं है। ये BD is to DC C is to B है, यानी कि रेशियो है, लेंथ नहीं है, सही है। चलिए तो अब हम लोग D point निकालेंगे, तो यहाँ पे लिखना पड़ेगा कि पॉइंट D divides किसको, divides the line segment, the line the line segment किसको, BC को, है ना। पॉइंट D जो है BC line segment को divides the line segment BC internally, है ना, इंटरनली डिवाइड कर रहा है, internally in the ratio of C is to B, ठीक है। तो इसको हम लोग m समझ लेंगे, इसको m और इसको n, तो m और n हो गया, ये x1 y1 और ये x2 y2। तो d का कोऑर्डिनेट कैसे निकालेंगे, m x2 plus n x1 upon m plus n करके। तो यहाँ से d का कोऑर्डिनेट आ जाएगा कितना, mx2 यानी कि c into x3, तो यहाँ लिखेंगे c into x3 plus फिर b into x2, तो b into x2 divided by c plus b, तो c plus b आ जाएगा। अब इसका y coordinate, तो my2 यानी c into y3, c into y3 plus b into y2, b into y2 upon c plus b यानी कि m plus n। तो फाइनली हमारे पास d का कोऑर्डिनेट भी आया, d का कोऑर्डिनेट भी आया, लेकिन हमारा टारगेट d का कोऑर्डिनेट नहीं है, हमारा टारगेट तो i का कोऑर्डिनेट है। अब प्रॉब्लम यह है कि d का कोऑर्डिनेट पता है, a का कोऑर्डिनेट पता है, तो AD line segment को I जो है वो इंटरनली डिवाइड कर रहा है, लेकिन प्रॉब्लम ये किस रेशियो में डिवाइड कर रहा है वो रेशियो ही पता नहीं है। तो पहले रेशियो फाइंड आउट करेंगे। अब रेशियो फाइंड आउट करने के लिए फिर से एक दिमाग लगाना पड़ेगा, ठीक है, वो देखना कैसे। यहाँ पे हम लोग ये कह सकते हैं कि इस वाले ट्रायंगल की बात करें कि ABD, तो ABD को अगर हम ध्यान से देखें तो उसमें जो BI है, क्योंकि BE जो है वो इंटरनल बाइसेक्टर है, तो BI भी क्या होगा, internal bisector of angle B होगा, है ना, क्योंकि एक ही लाइन है ना, BE बोल लें या BI बोल लें, एक ही लाइन है। तो BE जो लाइन है वो एंगल B को दो इक्वल पार्ट में डिवाइड कर रहा है, यानी कि BE जो है वो इंटरनल एंगल बाइसेक्टर है, तो ये जो BI होगा वो भी इंटरनल एंगल बाइसेक्टर है। तो इसका मतलब ये हुआ कि ABD triangle में, ABD triangle में BI internal bisector है, तो DI upon IA का जो रेशियो होगा वो इसके लेंथ और इसके लेंथ के बराबर होगा, सही ना, जैसा कि यहाँ पे internal angle bisector theorem apply किए थे, तो सेम हम लोग यहाँ भी अप्लाई करेंगे। लेकिन अब प्रॉब्लम ये है कि यहाँ पे BD की लंबाई हमें पता नहीं है, जबकि BA की लंबाई पता है C है, लेकिन यहाँ पे BD की लंबाई नहीं पता है। ये तो रेशियो था, C और B क्या था, रेशियो था, तो BD की लंबाई कैसे निकालेंगे, प्रॉब्लम ये है। तो देखो सबसे ज़्यादा दिक्कत यही होता है कि BD की लंबाई कैसे निकालेंगे। तो मैं आपसे एक क्वेश्चन पूछता हूँ, ध्यान से सुनना। देखो हमने ये बोला कि देखो जी, ये एक हमारा स्टिक है, है ना, ये स्टिक है जिससे बच्चे लोग पिटाते हैं, है ना, आप लोग भी कहीं ना कहीं पिटाए होंगे। तो ये हमारा एक स्टिक है, इसकी लंबाई कुछ मान लेते हैं, इसकी लंबाई हमने मान लिया 7 सेंटीमीटर, कितना है 7 सेंटीमीटर, ठीक है। अच्छा, और किसी बच्चे ने गुस्से आके इसको छड़ी को तोड़ दिया, है ना, छड़ी को तोड़ दिया, तोड़ा वो इस तरह से कि यहाँ से मान लो दो टुकड़े में बांट दिया, तो ये सी है पॉइंट, ठीक है। और उसने ये बोल दिया कि जो छड़ी का जो टुकड़ा बना है ये 2 पार्ट ये है और 3 पार्ट ये है, 2:3 के रेशियो में डिवाइड कर दिया ये। तो आप बताओ कि AC की लंबाई क्या होगी और CB की लंबाई क्या होगी, सही है ना। और जो भी AC और CB की लंबाई आया होगा दोनों को ऐड करेंगे तो 7 सेंटीमीटर के बराबर आना भी चाहिए, सही है। अब प्रॉब्लम यह है कि AC की लंबाई 2 तो बोल नहीं सकते, ये तो क्या था, ये तो रेशियो था ना कि 7 सेंटीमीटर के स्टिक को, छड़ी को हमने दो टुकड़ा में बांट दिया, एक 2:3 के रेशियो में हमने दो टुकड़ा कर दिया। तो बताइए AC और CB इन दोनों टुकड़े का लेंथ कितना होगा। तो याद करो आप लोग कैसे निकालते थे कि देखो आप ये बोले कि सर देखिए हमने ये सोचा AB जो है वो 7 सेंटीमीटर है, ठीक है, तो इसको जो है कितने पार्ट में डिवाइड किया गया है, तो 2 और 3 यानी कि 3 पार्ट हमारा राइट साइड है और 2 पार्ट हमारा लेफ्ट साइड है, तो टोटल कितना पार्ट है, तो 2 और 3 5 पार्ट है। तो सर आप ऐसा करो कि AB जो लाइन है, AB जो लाइन सेगमेंट है, इसको 5 इक्वल पार्ट में डिवाइड कर दो और 2 पार्ट को लेफ्ट साइड रख देना और 3 पार्ट को आप राइट साइड में दे देना, हो गया। तो आपने क्या किया कि AB line segment को पहले 5 पार्ट में डिवाइड किया, सही ना, 5 पार्ट में डिवाइड करेंगे तो एक पार्ट को उठाएंगे उसको 2 से गुना कर देंगे तो AC का लेंथ हो जाएगा, फिर एक पार्ट को उठाएंगे और CB के लेंथ ये 3 से गुना कर देंगे तो CB का लेंथ हो जाएगा। तो आपने क्या किया कि जैसे मान लो कि AC का लेंथ निकालना है, तो AC का लेंथ निकालने के लिए आप क्या करोगे, पहले इस 7 सेंटीमीटर को कितने पार्ट में डिवाइड करोगे, 2 और 3 5 पार्ट में डिवाइड कर देंगे, ठीक है। और उसके बाद AC को कितना चाहिए, 2 पार्ट चाहिए, तो इसको 2 से गुना कर देंगे, ठीक है, हो गया। AC की लंबाई आ जाएगा यहाँ से कितना आ जाएगा, 14/5 सेंटीमीटर आ जाएगा। अब देखो BC की लंबाई निकालना है, तो BC की लंबाई निकालना है तो आप क्या करोगे, टोटल लेंथ को, टोटल लेंथ कितना है 7 है, इसको डिवाइड कर दो, किससे डिवाइड कर दोगे, इससे डिवाइड कर देंगे टोटल पार्ट से, 2 3 5, तो 5 से डिवाइड कर देंगे। अब गुना करेंगे किससे, इसको 3 पार्ट चाहिए तो इसको 3 दे देंगे। तो ये जो 7/5 के ये क्या था, ये एक पार्ट की लंबाई है, है ना। 7 को हमने 5 से डिवाइड किया तो एक पार्ट की लंबाई आया, तो एक पार्ट को हमने फिर 2 से गुना कर दिया तो ये 2 पार्ट की लंबाई इतना हो गया, जो कि इसके बराबर होगा। तो उम्मीद आपको ये समझ में आया होगा। तो आप सुनना, यहाँ पे हम चाहते हैं BD की लंबाई निकालना, तो यहाँ पे ये टोटल लेंथ है, टोटल लेंथ कितना है, टोटल लेंथ A है, तो इसको कितने पार्ट में डिवाइड किया गया है, एक C part है एक B part है, तो A को डिवाइड कर देंगे C plus B से और फिर इंटू कर देंगे C से, तो इसका लेंथ आ जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे अगर हम लोग बोलें कि BD की जो लंबाई है, BD की जो लंबाई वो कैसे निकलेगा, तो टोटल लेंथ को A को हम लोग डिवाइड कर देंगे कितने टुकड़े में, C और B के हैं, तो C plus B से डिवाइड कर देंगे, ठीक है ना। फिर मल्टीप्लाई कर देंगे किससे, इसकी इसको कितना पार्ट चाहिए, सी पार्ट चाहिए, तो इसको सी से गुना कर देंगे, ठीक है। तो ये आ गया BD की लंबाई। तो उम्मीद आप ये समझे होंगे, जैसा कि मैंने यहाँ पे लगाया सेम काम वहाँ पे, ठीक है। अब देखो यहाँ पे हमने तो ये सॉल्व करें कितना आ जाएगा, ये आ जाएगा A C upon C plus B, यानी कि BD की लंबाई आ चुका है इतना, ठीक है। चलो अब बताओ, अब यहाँ पे हम लोग कहेंगे कि इस ट्रायंगल में ABD है ना, इस वाले ट्रायंगल में बात कर रहा हूँ, इस वाले ट्रायंगल में ध्यान से देख लो आप, ये जो ट्रायंगल है इस ट्रायंगल में ये जो BI है वो एंगल B का बाइसेक्टर है, एंगल बाइसेक्टर है। तो DI और IA का जो रेशियो होगा वो BD और AB के रेशियो के बराबर होगा इंटरनल एंगल बाइसेक्टर थ्योरम से। तो बोलेंगे in triangle ABD by, तो यहाँ पे क्या लिखेंगे बोलो, ये जो DI by IA लिखना है, तो DI by IA का जो रेशियो होगा वो किसके बराबर होगा, तो DI लिखें तो इधर से BD लिखना पड़ेगा, तो BD upon BA के बराबर होगा। कैसे, by internal angle bisector theorem, internal angle bisector theorem से, ठीक है, इंटरनल एंगल बाइसेक्टर थ्योरम से ही हमने लिख दिया। हमें तो इसका रेशियो चाहिए है, तो DI upon IA is equal to, अब यहाँ पे वैल्यूज रखेंगे, BD की लंबाई कितना, तो BD की लंबाई ये रहा AC upon C plus B, और फिर BA की लंबाई, तो BA की लंबाई B से लेकर के A की लंबाई C के बराबर, तो यहाँ लिख देंगे C, ठीक है। अब इसको सॉल्व करेंगे तो ये आ जाएगा DI upon IA is equal to, ये C plus B नीचे आ जाएगा, तो AC upon और C into C plus B हो जाएगा। तो यहाँ पे C और C cut जाएगा, C और C cut जाएगा, तो DI is to IA कितना आ गया, A is to C plus B, C plus B। मैं इसको सही से लिख दूँ, क्या आया, A is to C plus B, ठीक है। तो इसका मतलब DI A part है, ये DI जो है वो A part है, और IA जो है वो C plus B part है, IA जो है वो C plus B part है। बस अब हम लोग I का कोऑर्डिनेट निकाल सकते हैं। क्या बोलेंगे, point I divide the line segment AD किस रेशियो में, C plus B is to A या फिर A is to C plus B, ठीक है। चलिए तो अब मुझे ये वाला पार्ट हमें मिटाना पड़ेगा, इतना पार्ट, और फिर मैं आपको इन सेंटर निकाल के दिखाता हूँ, ठीक है। तो आप लोग चाहो तो इसका स्क्रीनशॉट ले लो, ऊपर से मैं मिटाने वाला हूँ।
चलिए तो यहाँ पे मैं इसको मिटा दूँ। तो अब हम लोग निकालेंगे इन सेंटर, जितना भी रिक्वायरमेंट था वो सब पूरा हुआ। अब देखो, अब हम लोग ये बोलेंगे कि पॉइंट आई है ना, point I divides the line segment, the line segment किसको, AD को, the line segment AD या DA बोल लो, DA बोल लो तो बेहतर होगा, है ना, DA है ना, DA internally in the ratio of किस रेशियो में, तो A is to C plus B, A is to C plus B के रेशियो में। तो बस हम लोग आई निकालने के लिए डिवीजन फार्मूला लगाएंगे, है ना, कौन सा, Internal division formula लगाएंगे। क्या लगाएंगे, mx2 plus nx1। तो D point का कोऑर्डिनेट ये रहा, ध्यान से देख लो, ये आपको देखो अगर हम इसको m बोलते हैं तो ये हमारा x1 y1 होगा, तो इसको आप x1 इसको y1 समझो और ये हमारा x2 y2 है। तो चलो स्टार्ट करते हैं। तो i का कोऑर्डिनेट क्या हो जाएगा बोलो, क्या लिखेंगे, mx2, तो m इसको बोले तो इसके साथ वाला जो d point है उसके कोऑर्डिनेट को x1 y1 बोलेंगे, तो ये x2 y2 हो गया। तो mx2 यानी a into x1, a into x1, फिर प्लस, फिर mx2 हो गया, फिर nx1, तो n की जगह c plus b, c plus b और x1 की वैल्यू, तो x1 की वैल्यू d का x coordinate, तो d का x coordinate ये रहा, क्या लिखेंगे, cx3 plus bx2 plus bx2 upon c plus b, ठीक है, और अपॉन में तो ये हो गया mx2 plus nx1 upon m plus n, m plus n का मतलब a plus c plus b, तो a plus c plus b को a plus b plus c भी लिख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। तो ये हमारा x coordinate आ गया। अब y coordinate की बात करते हैं, तो इसको जरा मिटा दूं मैं। देखो y coordinate कैसे निकलेगा, तो y coordinate निकालने के लिए my2 यानी a into y1 फिर प्लस, फिर n, n का मतलब c plus b और into y1, ny1, तो ny1 ये रहा, cy3 plus by2 और divided by c plus b, और इसके डिवाइड में m plus n यानी a plus b plus c आ गया, और ये हमारा I point आया। अब यहाँ देखो इसको सॉल्व करेंगे तो ये c plus b c plus b कटेगा, यहाँ भी c plus b c plus b cut जाएगा। अब जो बच रहा है उसको ध्यान से देखो, यहाँ पे x2 था, ax1 plus bx2 plus cx3 बचा, नीचे a plus b plus c। तो इसको मैं थोड़ा सजा के लिख दूं तो क्या लिखेंगे, ax1 plus bx2 plus cx3 upon a plus b plus c। और y coordinate कितना आया, ay1 plus by2 plus cy3 divided by a plus b plus c आया। और यही वो क्या है, इन सेंटर का फार्मूला है, इन सेंटर के कोऑर्डिनेट को निकालने का फार्मूला है। इसका मतलब ये हुआ कि इन सेंटर का जो x coordinate कैसे आएगा, तो ax1 plus bx2 plus cx3 upon a plus b plus c। मतलब ये हुआ कि देखो ऐसे a और इसके सामने वाला वर्टेक्स का x coordinate, तो ax1, ठीक है ना, फिर bx2, फिर cx3 upon a plus b plus c, ऐसे याद रखो। और y और से इन सेंटर का y coordinate चाहिए तो ऐसे बोलेंगे a इसका y coordinate a y1, a into y1, फिर b into y2, फिर c into y3, ऐसे। तो ये हो गया आपका इन सेंटर निकालने का फार्मूला। अब हम लोग आते हैं क्वेश्चन पे, ठीक है। तो आप चाहो तो इसका स्क्रीनशॉट ले लो फटाफट। चलो तो अब हम लोग क्वेश्चन पे आते हैं, ठीक है। तो हम लोग स्टार्ट करेंगे क्वेश्चन नंबर 18 से। पिछले वीडियो तक हम लोगों ने क्वेश्चन नंबर 17 तक कंप्लीट किया था। तो यहाँ पे दो थ्योरी यूज होने वाला है, इन सेंटर का और सेंट्रोइड का, जो दोनों मैंने आपके सामने प्रूफ किया। तो ये दोनों फार्मूला आपको याद रखना है। हालांकि आप लोग क्लास 10th में भी ये फार्मूला यूज किए होंगे, हो सकता है कि आपने प्रूफ नहीं किया हो, लेकिन फार्मूला जरूर यूज किए होंगे। और अगर मान लो नहीं भी यूज किया तो कोई दिक्कत नहीं, यहाँ पे सीख लेते हैं। देखो क्वेश्चन नंबर 18 क्या है। क्वेश्चन नंबर 18 में है find the centroid and incentre. Centroid भी निकालना है, इन सेंटर भी निकालना है। क्या दिया हुआ है, वर्टिसेस दिया हुआ है, ठीक है। वर्टिसेस कौन सा है, 2, 4, अगला पॉइंट है 6, 4 और एंड 2, 0, ये तीनों पॉइंट दिया हुआ है, ठीक है। हमें निकालना है क्या, इन सेंट्रोइड और इन सेंटर दोनों निकालना है, ठीक है। तो बताओ, एक ट्रायंगल है, इस ट्रायंगल का तीनों वर्टेक्स दिया हुआ है, तो तीनों वर्टेक्स लिख लेते हैं ए बी एंड सी। और ए का कोऑर्डिनेट दिया हुआ है 2, 4, बी का कोऑर्डिनेट 6, 4 और सी का है 2, 0, ठीक है। ये तीन पॉइंट दिया हुआ है, हमें निकालना है क्या, सेंट्रोइड। तो सेंट्रोइड निकालने के लिए क्या पढ़े थे हम लोग, तो बोलेंगे सेंट्रोइड सेंट्रॉइड निकालने के लिए क्या पढ़े थे हम लोग कि तीनों वर्टेक्स के एक्स कोऑर्डिनेट को जोड़कर 3 से डिवाइड करते हैं। तो सोचो यहाँ पे 2 प्लस 6 8 और 8 प्लस 2 है ना, ऐसे लिखेंगे कि 2 plus x1 plus x2 plus x3 है ना अपॉन 3, यही तो फॉर्मूला था सेंट्रॉइड निकालने का, x1 plus x2 plus x3 by 3। अच्छा वाई कोऑर्डिनेट तो y1 plus y2 plus y3 by 3, यानी कि 4 प्लस 4 प्लस 0 बाई 3, बस हो गया सेंट्रॉइड, है ना। इसको सॉल्व कर देते हैं तो ये आ जाएगा 6 2 8 2 10, यानी 10 बाई 3 कॉमा 8 बाई 3, ये आ गया आपका सेंट्रॉइड, ठीक है। अब निकालना है इन सेंटर, तो आपको याद होगा कि इन सेंटर निकालने के लिए फार्मूला था x1 plus bx2 plus cx3। तो यहाँ पे ABC क्या था, तो ट्रायंगल का तीनों साइड्स का लेंथ था। तो हम लोग तीनों साइड का पहले लेंथ निकाल लेंगे। तो बताओ, चलो पहले इसी को निकालते हैं। BC की लंबाई कैसे निकलेगा, तो BC की लंबाई जो होगा वो होगा अंडर रूट एक्स कोऑर्डिनेट का डिफरेंस कितना, 4 का होगा, 6 और 2 4 का, तो 16 हो जाएगा 4 का स्क्वायर, फिर 4 और 0 डिफरेंस 4 का तो 16 हो जाएगा, 32, 32 का मतलब 16 दूनी 32 यानी 4√2 आ जाएगा। तो ये हमने BC की लंबाई निकाल ली, ठीक है। अब हम लोग AC की लंबाई निकाल लेते हैं। तो बताओ AC की लंबाई कैसे निकालेंगे, अंडर रूट एक्स कोऑर्डिनेट का डिफरेंस, तो एक्स कोऑर्डिनेट का डिफरेंस, अच्छा एक्स कोऑर्डिनेट सेम है तो वाई कोऑर्डिनेट का डिफरेंस ही आंसर हो जाएगा, यानी इसका लेंथ कितना हो जाएगा, 4 हो जाएगा, है ना। अगर आपने डिस्टेंस फार्मूला वाला वीडियो नहीं देखा है तो जरूर जाके देख लें, ये सब मैंने बताया हुआ है। अच्छा AB की लंबाई निकालते हो तो AB की लंबाई कैसे निकालेंगे, अंडर रूट एक्स कोऑर्डिनेट का डिफरेंस, अच्छा देखो यहाँ पे वाई कोऑर्डिनेट सेम है तो एक्स कोऑर्डिनेट का डिफरेंस आंसर होगा, तो 2 और 6 डिफरेंस 4 का है तो यहाँ पे 4 आंसर हो जाएगा, है ना। अगर ये सब ट्रिक आप लोग नहीं जानते हो तो मेरा कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री का फर्स्ट वीडियो जरूर देखना, वहाँ मैंने डिस्टेंस फार्मूला में ये सब मैंने बताया हुआ है। चलिए तो तीनों डिस्टेंस निकाल लिए, तो ए वर्टेक्स के सामने वाला ए हो गया, है ना, बी वर्टेक्स के सामने वाला को बी बोलेंगे और सी वर्टेक्स के सामने वाले को सी, तो ए बी सी तीनों आ गया है। अब हम लोग इन सेंटर निकालते हैं। तो बताओ इन सेंटर का फार्मूला क्या था, तो इन सेंटर का फार्मूला था x1। तो मैंने आपको बोला था याद कैसे करना है, देखो ऐसे याद करो, ये वर्टेक्स इसके सामने वाले साइड के एक्स कोऑर्डिनेट को मल्टीप्लाई करो तो 4√2 इंटू 2 बोलेंगे, ठीक है ना। तो 4√2 इंटू 2 ये हो गया ax1 plus bx2, तो 4 इंटू 6, तो 4 इंटू 6 प्लस फिर ax1 bx2 cx3 यानी 4 इंटू 2, तो 4 इंटू 2, ये तो इसका एक्स कोऑर्डिनेट हुआ डिवाइडेड बाय, है ना, डिवाइडेड बाय फिर क्या था a plus b plus c, तो सबको जोड़ देंगे तो 4√2 प्लस 4 प्लस 4, तो ये तो इसका एक्स कोऑर्डिनेट हुआ, कॉमा वाई कोऑर्डिनेट यहीं पे लिख देते हैं क्योंकि यहाँ पे जगह नहीं है।
तो बोलो y coordinate कैसे लिखेंगे, तो a y1 यानी कि 4 √2 इंटू 4, तो 4 √2 इंटू 4, फिर प्लस, फिर b y2 यानी 4 इंटू 4 हो जाएगा, फिर प्लस 4 इंटू 0, तो 4 into 0 divided by a plus b plus c यानी कि 4 √2 प्लस 4 प्लस 4। तो ये इसका इन सेंटर हो गया। अब थोड़ा और सॉल्व कर देते हैं, तो ये आ जाएगा कितना 8 √2, और यहाँ पे आ जाएगा 6 चौके 24, और यहाँ 4 दूनी 8 होगा ना, 4 दूनी 8, तो यहाँ पे 8 आ जाएगा, डिवाइडेड बाई 4 और 4 8, 8 8 प्लस 4 √2 बोल लेंगे, ठीक है। और यहाँ बोलो 4 4 जा 16, 16 √2 और प्लस ये 16 हो जाएगा, ये तो 0 हो गया, डिवाइडेड बाई कितना आ जाएगा 8 प्लस 4 √2, ठीक है। अब देखो यहाँ पे ये 24 और 8 ऐड हो जाएगा, तो ऐड कर देना कितना हो जाएगा 8 √2 प्लस 8 4 12 32 हो जाएगा, और डिवाइडेड बाय 8 प्लस 4 √2, ठीक है। अब यहाँ पे आ जाएगा, इन दोनों में 16 कॉमन जा रहा है तो 16 कॉमन ले लेते हैं, क्या बचेगा √2 प्लस 1 और डिवाइडेड बाय क्या बचेगा 4 कॉमन जा रहा है तो 4 2 जा 8 प्लस √2 बचेगा, ठीक है। तो यहाँ से हम लोग काट सकते हैं, 4 चौके 16, 4 बच जाएगा यहाँ पे। यहाँ पे भी ऊपर में 8 कॉमन जा रहा है तो कॉमन ले लेंगे। ये पूरा सॉल्व करके आंसर दिया होगा उम्मीद है, ठीक है। तो ऊपर में 8 कॉमन लेंगे, क्या बचेगा तो 8 यहाँ बच जाएगा √2 प्लस 8 चौके 32, और नीचे 4 कॉमन जाएगा तो 2 प्लस √2 बचेगा, ठीक है, 2 प्लस √2। अच्छा, अब यहाँ पे क्या बच रहा था, यहाँ बच रहा था 4 into √2 plus 1 √2 plus 1 divided by 2 plus √2, 2 plus √2, यहाँ से भी कटेगा ये 2 टाइम्स में, ठीक है। तो एक बार मैं चेक कर लूँ कि और रैशनलाइज करके आंसर दिया, ये यहीं पे दे दिया है 18 नंबर, ये भी बिल्कुल तोड़ कर आंसर दिया, यानी कि रैशनलाइज किया है और, तो मैं और रैशनलाइज कर देता हूँ। देखो यहाँ पे आपको दिख रहा होगा ये 2 है, ठीक है ना, ऊपर में √2 प्लस 4 है। अब देखो इसने क्या किया है, यहाँ पे हम लोग ये लिख सकते हैं कि 2 √2 है, 2 प्लस √2 है, तो 2 माइनस √2 से ऊपर नीचे मल्टीप्लाई डिवाइड करेंगे रैशनलाइजेशन करने के लिए। तो 2 प्लस √2 ऊपर भी मल्टीप्लाई करेंगे 2 माइनस √2 से, और नीचे भी 2 माइनस √2 से, ठीक है, ये हो गया। इस पे आते हैं, यहाँ पे आ जाएगा 4 और ये है √2 प्लस 1 और अपॉन में 2 प्लस √2, तो इसको भी मल्टीप्लाई डिवाइड करेंगे 2 माइनस √2 और 2 माइनस √2 से, सही है। अब इसको सॉल्व कर दो तो ये आ जाए कितना, देखो ऊपर ऊपर मल्टीप्लाई करेंगे तो 2 इंटू, अब इसको मल्टीप्लाई करें √2 इंटू 2 तो 2 √2 हो जाएगा, और फिर √2 इंटू √2 तो ये हो जाएगा -2, फिर 4 2 जा 8 हो जाएगा और -4 √2 हो जाएगा, ठीक है। नीचे आओ, नीचे a plus b a minus b, तो a square minus b square, ठीक है, कॉमा, यहाँ देखो 4 है ब्रैकेट में, इसको इससे मल्टीप्लाई करते हैं तो √2 इंटू 2 2 √2 हो जाएगा, और फिर √2 इंटू √2 तो -2 हो जाएगा, फिर ये हो जाएगा +2 और ये -√2 आ जाएगा, divided by a plus b a minus b यानी 4, 2 आ गया। अब इसको और सॉल्व कर देते हैं, ठीक है। तो यहीं पे लिख देता हूँ मैं, थोड़ा सा स्पेस है यहाँ पे। देखो 4 में से 2 गया 2, और ये 2 से ये 2 कट जाएगा, तो ऊपर में क्या बचेगा, देखो 2 √2 माइनस 4 √2 तो -2 √2 बच जाएगा, और ये बच जाएगा 6, तो 6 माइनस कितना बच जाएगा 2 √2, 2 √2 में से 4 √2 चला गया तो 6 माइनस 2 √2। यहाँ बोलो 4 माइनस 2 2 बच जाएगा, 2 से ये 4 कटा, यहाँ पे 2 आ जाएगा इंटू में, तो यहाँ पे इंटू में 2 आ जाएगा ब्रैकेट में, ये प्लस -2 प्लस 2 कट गया तो 2 √2 माइनस √2 तो 1 √2 बच जाएगा, तो 1 √2 को 4 से मल्टीप्लाई कर देंगे तो 1 √2 को 4 से 4 √2 आ जाएगा, और ये 2 पहले से तो 8 √2 हो जाएगा, है ना, 8 √2, ठीक है। तो देखते हैं 6 माइनस 2 √2 डिवाइडेड बाई कॉमा 2 √2 है, कॉमा 2 √2 आया, हाँ ठीक है, यहाँ पे 2 बच रहा था ना, तो 8 कैसे हो जाएगा, 2 हो जाएगा ना। देखो 2 √2 माइनस √2 तो √2 बचेगा, और यहाँ पे 4 माइनस 2 था तो 2 से 4 कर चुका 2, तो 2 √2 बच गया, है ना। ये इसका आंसर हो गया। देखो कैलकुलेशन थोड़ा आप भी देख सकते हो, ठीक है, रैशनलाइज वगैरह करके। मेनली मैं आपको समझा रहा था कि इन सेंटर निकालते कैसे हैं, ठीक है। तो उम्मीद है आपको ये समझ में आया होगा। तो अब आप ध्यान से देखो, अगर आपको ट्रायंगल का तीनों वर्टेक्स पता हो तो आप सेंट्रॉइड निकाल सकते हो, और अगर आपको ट्रायंगल का तीनों वर्टेक्स पता है तो आप इन सेंटर भी निकाल सकते हो। बिल्कुल एक कसम खा लो, क्योंकि आगे जब क्वेश्चन आएगा, जैसे ही आप ट्रायंगल का तीनों वर्टेक्स देखोगे आप समझ जाना कि मैं सेंट्रॉइड भी निकाल सकता हूँ और इन सेंटर भी निकाल सकता हूँ, ठीक है। तो उम्मीद आपको ये समझ में आया होगा। तो फटाफट से स्क्रीनशॉट ले लो आप लोग। चलिए तो अब हम लोग अगले क्वेश्चन में बात करते हैं, क्वेश्चन नंबर 19। देखो 19 नंबर में क्या है, तो आप लोग ये समझ गए कि जब भी ट्रायंगल का तीनों वर्टेक्स देगा तो आप क्या क्या निकाल सकते हो, उसका इन सेंटर निकाल सकते हो, सेंट्रॉइड, दोनों निकाल सकते हो। बस ट्रायंगल का तीनों वर्टेक्स पता होना चाहिए। चलो तो अगले क्वेश्चन में बात करते हैं, क्वेश्चन नंबर 19 पे। देखो 19 नंबर क्वेश्चन, इसमें लिखा है the vertices of a triangle are, triangle का तीनों वर्टेक्स दिया है, find the coordinate of the trisection point of each median. देखो ट्रायंगल का तीनों वर्टेक्स दिया हुआ है, तो एक हमने फोटो बनाया, मैंने आपको बोला हुआ है कि जब भी coordinate geometry का क्वेश्चन बनाओ तो कोशिश करो फोटो जरूर बना ले। 2, 2 2, 2, अगला पॉइंट है 0, 6 0, 6, उसका अगला पॉइंट है 8, 10, 8, 10, find the coordinate of the trisection point of each median. क्या निकालना, find the coordinate of the trisection point of each median, each median which is nearer to opposite side, which is nearer to opposite side, सही ना। आपको अगर याद होगा मैंने सेंट्रॉइड का जब डेफिनेशन लिखवाया था तो आपको मैंने बताया था कि ये जो लिखा हुआ ट्राइसेक्शन पॉइंट है ना, trisection point of each median which is nearer to opposite side, तो इसी को तो सेंट्रॉइड बोलते हैं। कहने का मतलब ये सेंट्रॉइड पूछ रहा है आपसे, तो आप बताओ कि क्या ट्राइसेक्शन पॉइंट है ना, trisection point of each median, of each median, यानी तीनों मेडियन जहां पे मिलता है उस पॉइंट का इंटरसेक्शन पॉइंट पूछ रहा है वो, तो उसी को तो सेंट्रॉइड बोलते हैं। कैसे निकालेंगे, तीनों के एक्स कोऑर्डिनेट को जोड़ देंगे, यानी कि 2 + 0 + 2 + 0 + 8 डिवाइडेड बाई 3। अगला बोलो y coordinate 2 + 6 + 0, 2 + 6 + 0 नहीं 10 है, डिवाइडेड बाई 3, बस हो गया। तो 8 2 10, ये 10 बाई 3 हो जाएगा, और ये 6 2 8, 18 बाई 3, और 18 बाई 3 को 6 3 18, क्या बोलेंगे 10 बाई 3, और यहाँ पे 6, और ये आपका आंसर हो गया, है ना। तो उम्मीद आपको ये समझ में आया होगा। तो ये क्वेश्चन नंबर 19 था। कहने का मतलब क्वेश्चन नंबर 19 में सिर्फ सेंट्रॉइड निकालना था, उसी को trisection point of each median बोलते हैं। तो ये क्वेश्चन नंबर 19 था। अब हम लोग आते हैं क्वेश्चन नंबर 20 पे। तो ये बहुत ही आसान क्वेश्चन था, सिर्फ यहाँ पे वर्ड समझना था। Trisection point of each median, centroid को ही बोलते हैं, और वो जो सेंट्रॉइड होता है वो नियरर टू अपोजिट साइड होता है, अपोजिट साइड के करीब होता है। चलो अब अगले क्वेश्चन में बात है 20 number, two vertices of triangle are इतना इतना। क्वेश्चन नंबर 20 देखो, इसमें बोला है ट्रायंगल का जो दो वर्टेक्स है वो दिया हुआ है। तो एक हमने ट्रायंगल बनाया, मैंने आपको बोला हुआ है कि जब भी आप कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री क्वेश्चन बनाते हो कोशिश करो एक फोटो बनाने की, एक rough photo. Two vertices of triangle 1 4, एक वर्टेक्स है 1, 4 और दूसरा वर्टेक्स है 5, 2, 5, 2, दो वर्टेक्स दिया हुआ है। क्या बोला है, if its centroid is 0, -3, इसका सेंट्रॉइड भी दे दिया है। तो मान लो सेंट्रॉइड यहाँ पे होगा, इसका कोऑर्डिनेट जी होगा, तो सेंट्रॉइड कितना दिया 0, -3, 0, -3। तो क्वेश्चन वाले बोलता है कि थर्ड वर्टेक्स बताइए, है ना, फाइंड the third vertex, तो यानी सी का कोऑर्डिनेट हमें निकालना है, ठीक है। क्या करेंगे, तो जिसका कोऑर्डिनेट निकालना है उसको कुछ मान लो। चलो हमने क्या मान लिया, एक्स और वाई मान लेते हैं, एक्स और वाई मान लिया हमने, ठीक है। तो let third vertex, let Third vertex B C जो है x, y, सही है ना। तो सेंट्रॉइड 0, -3 है। अब आप बताओ कि सेंट्रॉइड का x coordinate कैसे आता है? तो सेंट्रॉइड का x coordinate बराबर होता है x1 plus x2 plus x3 by 3 के, सही है। तो सोचो जरा, ये है सेंट्रॉइड, ये है और ये जीरो है, जीरो का मतलब सेंट्रॉइड का x coordinate है। तो ये दुनिया में कैसे आया होगा? ये दुनिया में तभी आया होगा जब इन तीनों वर्टेक्स के x coordinate को जोड़कर 3 से डिवाइड किए होंगे। तो हम लोग ये बोलेंगे कि G 0, -3 is centroid, is क्या है, ये सेंट्रॉइड है। इसलिए जी का जो x coordinate 0 है वो कैसे आया होगा दुनिया में, जब 1 प्लस 5 प्लस x किया गया होगा, यानी 1 प्लस 5 प्लस x और डिवाइडेड बाई 3 किया गया होगा। यहाँ से हम लोग x की वैल्यू निकाल लेंगे, 3 क्रॉस मल्टीप्लाई 0 हो गया, तो यहाँ पर क्या बचेगा 6 प्लस x, तो x is equal to -6। अब हम लोग y की वैल्यू निकाल लेंगे तो c coordinate निकल जाएगा, सही है ना। तो अब बोलो इसका जो y coordinate है -3, ये दुनिया में कैसे आया होगा? तो इन तीनों पॉइंट के y coordinate को ऐड किया गया होगा, यानी 4 प्लस 2 प्लस y और डिवाइडेड बाई 3, सही है ना। अब इसको क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे तो ये हो जाएगा -9 is equal to 4 और 2 6 हो जाएगा प्लस y, तो y is equal to -15 आ जाएगा। तो हम लोग बोलेंगे finally third vertex is C का कोऑर्डिनेट कितना आया -6, -15, और ये हो गया आपका आंसर, ठीक है, -6, -15। ये था क्वेश्चन नंबर 20। एक बार को हम लोग चेक कर लेते हैं, है ना। क्वेश्चन नंबर 20 -6 -15 बिल्कुल सही आंसर है। तो उम्मीद है आपको ये समझ में आया होगा। चलिए अब हम लोग अगले क्वेश्चन में बात करते हैं, क्वेश्चन नंबर 21। देखो क्वेश्चन ही बहुत ही सिंपल सिंपल है, सिर्फ फॉर्मूले का यूज है। चलो क्वेश्चन नंबर 21 पे बात करते हैं। देखो क्वेश्चन नंबर 21 क्या है। क्वेश्चन नंबर 21 है the coordinate of centroid of a triangle are इतना and two of its vertices are इतना इतना, find the third vertex of the triangle. बिल्कुल उसी टाइप का क्वेश्चन है जो अभी मैंने बताया, यानी क्वेश्चन नंबर 20 या क्वेश्चन नंबर 21 दोनों एक ही टाइप का क्वेश्चन है। तो जैसे मैंने क्वेश्चन नंबर 20 बनाया है वैसे आप 21 बना लेना, सिर्फ डेटा चेंज है। तो उम्मीद आप ये बना लोगे। अब हम लोग 22 पे बात करते हैं, find the centroid of triangle, ठीक है। तो 21 तो आप लोग बना लोगे, बिल्कुल एक जैसा क्वेश्चन है इसलिए मैंने छोड़ा है।
इसमें कोई भी डिफरेंस नहीं है। 22 नंबर, 22 देखो, 22 है, find the centroid of the triangle ABC। देखो क्या निकालना, सेंट्रॉइड निकालना है। तो तीनों वर्टेक्स दिया है, बिल्कुल दिया है, वर्टिसेस are इतना, and find the coordinates of the middle point of its sides and hence find the centroid of the triangle formed by joining these middle point. Do the triangle have the same centroid? देखो क्वेश्चन वालों ने ये पूछा कि ये आपका ट्रायंगल है, ठीक है, ये आपका ट्रायंगल है जिसका वर्टिसेस है ए बी सी, तीनों वर्टेक्स दिया हुआ है, कितना दिया हुआ है 9, 2, 9, 2, 1, 0, sorry 1, 10, 1, 10 and -7 -6 -7 -6। तो इसका सेंट्रॉइड बताना है, ठीक है। तो देखो इसके सेंट्रॉइड को हम लोग क्या मान लेते हैं, G1 मान लेते हैं, ठीक है। तो पहले इसका सेंट्रॉइड निकाल लेते हैं, फिर आगे बात करते हैं। तो हम लोग अगर G1 निकालें तो क्या आएगा बोलो, तीनों के एक्स कोऑर्डिनेट को जोड़ेंगे 9 + 1 + -7, तो ये हो जाएगा 9 + 1 + -7, तो -7 हो जाएगा, डिवाइडेड बाई 3, ठीक है। अगला बोलो 2 + 10 + -6, 2 + 10 -6 डिवाइडेड बाई 3। तो ये हमने सेंट्रॉइड निकाला कौन सा, ABC जिसका वर्टेक्स है, तो कितना आ जाएगा 9 1 10, 10 में से 7 गया 3, तो 3/3 आ जाएगा। और यहाँ पे 10 2 12 में से 6 गया 6, 6/3 आ जाएगा। तो ये कट जाएगा, ये कट जाएगा दो बार में। तो यहाँ पे G1 आया कितना, 1, 2 आया, ठीक है। यहाँ से दूसरा क्वेश्चन ये बोलता है कि find the coordinate of the middle points of its sides. ये जो साइड्स है ना, ये ट्रायंगल का तीन साइड है, ए बी, बी सी और ए सी, इन सभी साइड्स का मिड पॉइंट बताइए। चलिए मिड पॉइंट निकाल लेते हैं। तो देखो बी सी का अगर मिड पॉइंट निकालेंगे तो इसको नाम देते हैं पी। तो इसका बोलो मिड पॉइंट कैसे निकालेंगे, x1 plus x2 by 2, दोनों के x coordinate को जोड़कर 2 से डिवाइड करेंगे, तो 1 - 7 -6 -6 बाई 2 तो -3 हो जाएगा, ठीक है। अगला 10 - 6 तो 4, 4 बाई 2 यानी कि 2 हो जाएगा। तो हमने BC side का मिड पॉइंट निकाल लिया। सिमिलरली AC का निकालेंगे, तो इसको Q नाम दे देते हैं। तो इन दोनों के x coordinate को जोड़कर 2 से डिवाइड करेंगे, तो 9 - 7 2, 2 से 2 को डिवाइड करेंगे 1, फिर 2 और माइनस ऑफ 6 तो -4 बाई 2 -2 आ जाएगा। अब अगला निकाल लेते हैं PQR, इसको मान लेते हैं ये मिड पॉइंट है, ठीक है। तो बताओ इसका कोऑर्डिनेट कितना आएगा, तो 1 + 9 10, 10 बाई 2 यानी 5 हो जाएगा। फिर 10 और 2 12, 12 बाई 2 यानी कि 6 हो जाएगा। तो ट्रायंगल के साइड्स का मिडिल पॉइंट हमने निकाल लिया। अब बोलता ये है कि आप जब तीनों को ज्वाइन करेंगे, को ज्वाइन करेंगे तो इससे जो ट्रायंगल बन के आएगा उसका सेंट्रॉइड बताइए क्या होगा। बात समझ रहे हो? तो सेंट्रॉइड निकालना इसके, तो इसके सेंट्रॉइड को हम G2 मान लेते हैं। तो लेट यहाँ पे मान लेते हैं let centroid of triangle ABC is equal to क्या, B, हमने क्या मान लिया G1, यानी कि ABC का जो ABC जो ट्रायंगल था उसका सेंट्रॉइड को G1 मान लिया। तो and let centroid of triangle PQR क्या मान लेते हैं, B G2 मान लेते हैं, ठीक है ना। तो बताओ G2 कैसे निकलेगा? तो कुछ नहीं करना, तीनों के एक्स कोऑर्डिनेट को जोड़ के 3 से डिवाइड, ये ट्रायंगल है तो तीनों के एक्स कोऑर्डिनेट को जोड़ो, -3 + 1 -3 + 1 और +5 डिवाइडेड बाई 3। इसका y coordinate 2 + -2 2 -2 और +6 डिवाइडेड बाई 2, सॉरी 2 नहीं 3, 3 से डिवाइड करेंगे ना। तो बताओ यहाँ पे क्या बचेगा, ये 2 2 कटेगा यहाँ पे, तो यहाँ पे क्या बचेगा, ये बच जाएगा 5 1 6, 6 - 3 3, 3/3 1, यानी 1 आ जाएगा। यहाँ देखो 6/3 यानी कि 2 आ जाएगा। तो देखो यहाँ पे आप कि इन दोनों ट्रायंगल का सेंट्रॉइड सेम आया। तो अब इसका तीसरा क्वेश्चन पूछता है क्या कि कौन सा था, 22 नंबर था, है ना, क्वेश्चन नंबर 22 कि do the, है ना, कि तीनों का दोनों कोऑर्डिनेट सेम होगा, तो बोलेंगे यस, है ना, दोनों ट्रायंगल का सेंट्रॉइड सेम आया है, तो अगला आंसर क्या होगा, यस, ठीक है। तो उम्मीद है आपको समझ में आया था। तीन क्वेश्चन था इसमें, पहला तो बोला था ABC का सेंट्रॉइड निकालिए जो कि ये था, फिर बोला था ट्रायंगल के साइड्स का मिडिल पॉइंट निकालिए, तो ये सभी मिडिल पॉइंट है। फिर अगला क्वेश्चन था कि इस ट्रायंगल का सेंट्रॉइड निकालिए, तो ये रहा। फिर अगला क्वेश्चन था कि क्या दोनों का सेंट्रॉइड इक्वल है, तो बोलेंगे यस, दोनों इक्वल आया है, सही है ना। अच्छा, तो अब देखो एक चीज़ मैं आपको समझाता हूँ, अगर इक्विलेटरल ट्रायंगल है तो इक्विलेटरल ट्रायंगल में जो इन सेंटर होता है वही सेंट्रॉइड होता है। नहीं यकीन हो तो आप एक इक्विलेटरल ट्रायंगल लेना और उसका सेंट्रॉइड और इन सेंटर निकाल के देखना, सेम आएगा, ठीक है। तो उम्मीद है आपको ये समझ में आया होगा। तो आज के वीडियो को हम यहीं पे रोकते हैं, अगले वीडियो में हम लोग क्वेश्चन नंबर 23 से स्टार्ट करेंगे, ठीक है ना। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक कीजिए, अपने दोस्तों में शेयर कीजिए, और अगर आप चैनल में पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबा दें, ताकि जैसे मैं कोई नया वीडियो डालूंगा आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगा।